लेकिन आज है एक February और आज के दिन भी एक बहुत बड़ी घटना घटी थी जो डुमरी में जनसभा का आयोजन किया गया था। जनसभा ने एक तरह से कह सकते हैं एक रैली थी और उस रैली को सभा में तब्दील किया गया था। और पहली बार आप आज भी उस वीडियो को देख सकते हैं जो झारखंड लाइव द्वारा पोस्ट किया गया था ड्रोन के माध्यम से। तो कहीं ना कहीं वो वीडियो देखने के बाद पहली बार किसी मंत्री ने आ, सुनने में आया कि उनको फ़ोन किया था और कहा कि इस आंदोलन को कवरेज देने से आप थोड़ा परहेज करें, ऐसा सुनने में आया था। तो कहीं ना कहीं जो मानव श्रृंखला में जो आग लगी थी, जो एक बैकग्राउंड बना था, जो एक पृष्ठभूमि सजी थी, उसमें घी डालने का काम आज डुमरी की जनसभा ने किया था आज ही के दिन। और ख़ास बात थी कि डुमरी कहीं ना कहीं धनबाद और बोकारो से बाहर का जिला है, गिरिडीह का है, जबकि लोग चाहते थे, हमारे कुछ काबिल साथी हैं जो उनका मान्यता था कि ये भाषा की लड़ाई भाषा तक ही रहे, खतियान की बात ना आए। और दूसरी बात, धनबाद बोकारो की लड़ाई में कॉपरेट सबका लें, लेकिन ये जो एरिया होगा, जो रेडियस होगा, वो धनबाद बोकारो जिला तक ही रहेगा। तो आज का जो कार्यक्रम था, <clears throat> जो डुमरी के साथियों का आभार जनाएंगे और कहीं ना कहीं आ, उनके एंट्री के साथ ही इस आंदोलन को मजबूती मिला है। नहीं तो ये आंदोलन कहीं ना कहीं जो मोनोपोली थी हमारे साथियों की, हालांकि उनका तहे दिल से आभार करते हैं, उन्होंने एक मजबूती के साथ एक बैकग्राउंड को सजाया था। तो उनकी कहीं ना कहीं एक सोच थी कि शायद धनबाद बोकारो में जो भाषाई आंदोलन है, इसे यहाँ तक, यही भाषा को वापस करने के बाद फिर आप हम लोग कुछ पल के लिए शांत हो जाएंगे। लेकिन ये खैर, संतोष यादव दा धन्यवाद, बिहार से आपका प्रेम के लिए धन्यवाद। तो आज मानव श्रृंखला के बाद ऐतिहासिक डुमरी में जनसभा का आयोजन किया गया था। और कह सकते हैं जो हमारे आप एक देखते हैं जेबीएसएस और जेबी केसेस, तो कहीं ना कहीं आज ही के दिन वह पृष्ठभूमि तैयार हुई थी। इसलिए क्योंकि आज बहुत सारे साथी जो हमारे खासकर धनबाद के थे, उनका मानना था कि उस सभा में हम ना जाएं। और इसके लिए आप अगर चाहें तो पुख्ता जानकारी आपको हमारे परम आदरणीय मित्र आकाश बीरू और अरदास अरविंद दे सकते हैं कि उनको किस प्रकार कॉल आया था कि कह दो जयराम से कि उस सभा में ना जाए, क्योंकि हमारी लड़ाई धनबाद बोकारो से है, तो फिर गिरिडीह क्यों जाना और गिरिडीह की सभा से क्या ताल्लुकात। लेकिन चूंकि हमें हमने बार बार कहा कि हम लोग को बहाना मिला है, एक खोच मिला है, लड़ाई तो अब संपूर्ण झारखंड की होगी, लड़ाई तो हर मुद्दे पर होगी। भाषा हमें एक खोच के रूप में मिला है, लड़ने के लिए एक जगह मिला है, जरिया मिला है, लड़ाई हर मुद्दों पर होगी। और फाइनली आज देख सकते हैं भले खतियान राज्यपाल के द्वारा वापस आया है, लेकिन एक साहसिक चर्चा, एक 1932 पर चर्चा आज हर वर्ग कर रहा है। किसान वर्ग, कामगार वर्ग, मजदूर वर्ग, छात्र वर्ग, महिला वर्ग, तो कहीं ना कहीं इस आंदोलन को जब पूरे राज्य तक फैलाया गया तब हुआ। और राज्य तक फैलाने के लिए कहीं ना कहीं अन्य जिलों का बहुत बड़ा रोल है। धनबाद बोकारो ने कहीं ना कहीं पृष्ठभूमि को रखा था, सजाया था, एक प्लेटफॉर्म बनाया था, लेकिन उस प्लेटफॉर्म में आकर सभी ने समर्थन किया और उसके लिए सबसे बड़ा उत्तरदायी आज की जनसभा जो डुमरी में आयोजन की गई थी।
तो फिलहाल एक साल पहले डुमरी में ऐतिहासिक था और आज हजारीबाग में। और हजारीबाग आना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कल से जो मेरे इर्द गिर्द मेरे जो साथी हैं, यानी मेरे जो टीम के हैं, उनको भी प्रशासनिक फोन आया। पता नहीं कि प्रशासन के पास इनका नंबर कैसे गया। अठारह उन्नीस साल के जो नौजवान हमारे साथ रहते हैं उनको प्रशासनिक फोन आया, दबाव आया, जो भी आया वो अलग विषय है। क्योंकि प्रशासन भाई पुलिस के हाथ पांव लंबे होते हैं तो जाहिर सी बात है उसको हम लोग खारिज नहीं कर सकते कि उन्होंने किस तरह संपर्क नंबर जुगाड़ कर लिया। और फाइनली हमारे दो तीन साथियों को कॉल आया। तो अब एक चैलेंजिंग, तो हजारीबाग आना लाजमी है, स्वाभाविक है और आना ही आना है। हमने भी पहले चर्चा किया, जो हमारे साथियों को कॉल आया था एक फोर्स, एक दबाव के रूप में, एक प्रेशर के रूप में, तो हमने कहा कि किस टाइप से आपसे बातचीत हुई, तो आ, इन्होंने कहा नहीं बातचीत ठीक है। किसी ने कहा थोड़ा सा प्रेशराइज था, तो हमने कहा जो भी था उसके लिए कोई दिक्कत नहीं, उनके फ़ोन कॉल्स का सम्मान करते हुए आप लोग अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, उनकी ड्यूटी का सम्मान करते हैं, लेकिन हम आंदोलन कर रहे हैं और हम लोग आंदोलन करने आएंगे। हजारीबाग आ रहे हैं। हालांकि सीने में बहुत बड़ा दुख है, दर्द छुपा है, उस दर्द को सीने में ही दफन करके आज हजारीबाग की धरती में आएंगे। इसलिए भी आएंगे क्योंकि दर्द मेरे दो नौजवानों का है, लेकिन वहां पर हजारों नौजवान अपने भविष्य के लिए संघर्ष कर रहे हैं, तो उन दर्द के आगे मेरा दर्द कहीं ना कहीं कम होता हुआ दिख रहा है कि दुनिया में कितना गम है, जब देखा दुनिया का गम तो मेरा गम बहुत कम है। तो ठीक उसी प्रकार हजारीबाग की सरजमी इसलिए भी आएंगे क्योंकि जो नौजवान डाक दिए हैं, जो नौजवान उपस्थित मुझे होते हुए वहां देखना चाहते हैं, कहीं ना कहीं उनका दर्द मेरे दर्द से कई गुना ज्यादा है। हालांकि उस दुख को भुला पाना मेरे लिए फिलहाल आसान नहीं होगा क्योंकि वो मेरे सोल्जर के रूप में थे। सत्याग्रह हो या विधानसभा घेराव, हर वक्त वो थे, लेकिन उन्होंने कभी लाइमलाइट से दूर मेरा समर्थन किया और मेरी हर एक एक्टिविटी पर उन्होंने सहयोग और समर्थन किया। कह सकते हैं दोनों मेरे लिए एक छात्र स्वरूप थे, मैंने उन्हें सींचा था, मैंने उन्हें बनाने में बहुत मेहनत किया था। तो आज अचानक यूं अभी मुझसे पहले चले जाना कहीं ना कहीं मुझे अखरा है, लेकिन उसके बावजूद हम हिम्मत के साथ हैं और आज हजारीबाग जरूर आएंगे। डाक दिया है छात्रों ने, बुलाया है छात्रों ने, छात्रों की आवाज बनने निश्चय ही आएंगे। जोहार हजारीबाग, झारखंड की सबसे प्राचीन जिला जो अठारह सौ तैंतीस में जिसका निर्माण हुआ है, गठन हुआ है, गढ़न हुआ है, आज वहां हमारी उपस्थिति होगी। जोहार जनाते हैं। तो आज ही के दिन मानव श्रृंखला के बाद एक ऐतिहासिक दिन डुमरी में जनसभा, जिस पर पूरे राज्य ने, पूरे राज्य का ध्यान को आकर्षण किया था, क्योंकि मानव श्रृंखला शांत थी और आज आवाज थी, विद्रोह था। आज वही नारा जो आप सुनते होंगे कि बंगाल किसका है, बंगालियों का, बिहार किसका है, बिहारियों का, गुजरात किसका है, गुजरातियों का, तो झारखंड की सबके बाप के लगे की। तो ये शब्द, ये लाइन वो है डुमरी की जनसभा में ही गूंजा था, जो आज एक झारखंड राज्य में कहीं ना कहीं एक मार्क बन के रहा। तो आज डुमरी की जनसभा के लिए डुमरी के सभी साथियों का एक साथ हुल जोहार करते हैं और साथ ही साथ सबका आभार करते हैं। इस आंदोलन में जितने लोग शरीक हुए हैं और सबको जोहार करते हुए आज दर्शन होगा हजारीबाग में, हजार बागों के शहर हजारीबाग में। मुद्दा होगा Niyojan Niti, मुद्दा होगा स्टूडेंट प्रोटेस्ट। जय झारखंड, जोहार झारखंड।